नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सृष्टि राय। Bulletin की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ, जहां हरियाणा के नूह में हुई हिंसा की आग अभी शांत भी नहीं हुई कि नूह जैसी घटना की सुगबुगाहट आज UP के अति संवेदनशील अलीगढ़ जिले के थाना दिल्ली गेट क्षेत्र में देखने को मिली है, जहां एक हिंदू महिला भूत प्रेत उतरवाने के लिए मस्जिद के एक मौलाना के पास पहुंची। इस दौरान हिंदू महिला और मौलाना के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया और महिला ने मौलाना को चप्पलों से पीटना शुरू कर दिया, जिसका एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा।
थाना दिल्ली गेट क्षेत्र अंतर्गत एक महिला मौलाना के पास भूत प्रेत उतरवाने के लिए गई थी। मौलाना व महिला में वाद विवाद हुआ तथा मौलाना महिला के ऊपर हमलावर हो गए, जिस संबंध में महिला द्वारा कतिपय आरोप लगाए गए हैं। तहरीर प्राप्त कर अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
वहीं अगली खबर हमीरपुर से है, जहां विद्यालय के सामने कुएं को पाटकर नगरपालिका का बनाया हुआ रास्ता धंस गया है, जिससे कभी भी स्कूली बच्चों के साथ बड़ा हादसा हो सकता है। वहीं नगरपालिका और ठेकेदारों की ये बड़ी लापरवाही सामने देखने को मिल रही है। बताया जा रहा है कि लगातार हो रही बारिश की वजह से कुएं पर बना सड़क पूरी तरह से धंस चुका है।
कुआं है सुनने को मिला है। तो कल ही बारिश हुई, उसी की वजह से ऐसा हुआ है। दस
अपने यहाँ पर बच्चों की संख्या कितनी है?
पैंसठ बच्चे हैं।
इससे कोई मतलब हादसा हो सकता था? यहाँ बच्चे खेलते थे?
हाँ, बच्चे खेलते हो सकता है।
वहीं अगली खबर झांसी से है, जहां प्रेमनगर थाना क्षेत्र के हसारी में रहने वाले विक्षिप्त युवक ने आग लगा ली, जिससे गृहस्थी का सामान जलकर राख हो गया। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पा लिया। वहीं पुलिस ने विक्षिप्त को हिरासत में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है।
ये चौकी हसारी में राम जानकीपुरम में विवेक चौधरी नाम के लड़के ने कमरे में, जिसमें एक सिलेंडर वगैरह भी था, आग लगा लिया था। तो, सूच, तो सूचना मिलने पर चौकी से भी कर्म आए पुलिसकर्मी और दीवार फाटक वगैरह तोड़ के उसको बाहर निकाले। फायर सर्विस की भी हमारे दो यूनिटें आई और आग को पूर्ण रूप से बुझाए।
वही अगली खबर अलीगढ़ से है, जहां सालों पुरानी मस्जिद और दरगाह में घुसकर अराजक तत्वों के द्वारा तोड़फोड़ किए जाने का मामला सामने आया है। जहां अराजक तत्वों के द्वारा अति संवेदनशील अलीगढ़ जिले में मस्जिद और दरगाह में घुसकर तोड़फोड़ किए जाने के साथ ही मुस्लिम समुदाय के लोगों की आस्था के साथ भी खिलवाड़ किया गया है। वहीं भरपूर कोशिश की गई कि वर्षों पुरानी मस्जिद और दरगाह में तत्वों द्वारा धार्मिक स्थलों को क्षतिग्रस्त किए जाए। वहीं सूचना मिलते ही मुस्लिम समुदाय के लोगों में आक्रोश पनप गया, जिसके बाद सैकड़ों की तादाद में लोगों का जमावड़ा धार्मिक स्थल पर लग गया। अराजक तत्वों के द्वारा मस्जिद और दरगाह में घुसकर की गई तोड़फोड़ की सूचना मिलते ही पुलिस के उच्च अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मस्जिद और दरगाह में घुसकर धार्मिक स्थलों को क्षतिग्रस्त करने वाले अज्ञात अराजक तत्वों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई में जुट गई।
आज दिनांक आठ अगस्त की सुबह थाना छर्रा से एक सूचना प्राप्त होती है कि एक धार्मिक स्थल की बाउंड्री वॉल को क्षति पहुंची है। इस सूचना पर तत्काल मौके पर पहुंचकर थाना पुलिस द्वारा मरम्मत का कार्य पूर्ण कराया गया। घटना का सही कारण और कारक का पता लगाया जा रहा है। अभियोग पंजीकृत कर वैधानिक कार्रवाई प्रचलित है। मौके पर पूर्णतः शांति व्यवस्था कायम है।
वही अगली खबर पीलीभीत से है, जहां कावड़ यात्रा में जमकर असलहों द्वारा प्रदर्शन हुआ। वहीं जुलूस के दौरान कावड़ियों ने खुलेआम तमंचे और तलवार लहराए। वहीं बता दें कि सोशल मीडिया पर तमंचे और तलवार लहराते का वीडियो और फोटो खूब वायरल हो रहा है।
ये थाना पूरनपुर क्षेत्र का मामला है। एक युवक है जो अवैध तमंचा लहरा रहा था, उसका वीडियो वायरल हुआ था। पुलिस ने तत्काल उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया है और उस युवक को गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है।
कितने लोग जेल भेजे जा रहे हैं?
इसमें दो लोगों को जेल भेजा जा रहा है और युवक है उसके साथ एक साथी भी है।
वहीं अगली खबर फारुखाबाद से है, जहां सड़क हादसे में दो लोगों की मौत हो गई। दरअसल अज्ञात वाहन ने एक बाइक सवार को टक्कर मारी, जिसके बाद बाइक सवारों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। बाइक सवार निर्माण की सामग्री लेने जा रहे थे, जिस दौरान ये हादसा हुआ। वहीं बता दें कि दोनों बाइक सवारों की मौत से परिजनों में कोहराम मचा है।
ये एम्बुलेंस गई थी, इस पर हम लोग रख के ले आए। पुलिस फोर्स पहुंचा, उसी ने लदवा दिया।
जो दोनों लोग क्या ख़त्म हो गए क्या?
दोनों लोग खत्म।
दोनों ख़त्म हो गए। क्या नाम है उनका, नाम बता सकते हैं? कहाँ?
एक का नाम सत्यपाल है साहब, एक लड़का नंगला हुसा का है, उसका मुझे नाम नहीं।
सत्यपाल पिता क्या नाम है?
सत्यपाल के पिता का नाम है राम।
वही अगली खबर आगरा से है, जहां आगरा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। दरअसल पुलिस ने दस हजार का इनामी को पकड़ा है। वही बता दें कि पकड़े गए अपराधी पर आधा दर्जन से अधिक मुकदमे दर्ज थे।
पूरन सिंह करके दस हज़ार के नाम में पकड़ा गया है। इसके सात मुकदमे आपराधिक इतिहास में, इसमें दो, एक मनसुखपुरा और एक अतमादपुरा, दो मुकदमों का खुलासा है। इसमें उनतीस बटा तेईस और दो सौ अड़तालीस बटा तेईस इन दोनों का है। इसके पास से एक तमंचा और एक जिंदा कारतूस तीन सौ पंद्रह बोर बरामद किया गया और इसके पहले भी मुकदमे हैं, इसमें गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा भी थाना सिकंदरा से दस हज़ार का ये वांछित हमने गिरफ्तार किया। देखिए, लूट की घटनाएं कारित करता था, गैंगस्टर भी इससे पहले लगा हुआ है।
वही अगली खबर झांसी से है, जहां अवैध शराब के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत U P S T F और चिरगांव थाना पुलिस को देर रात बड़ी सफलता हाथ लगी है। दोनों टीमों ने घेराबंदी कर भारी मात्रा में तस्करी कर हरियाणा से बिहार ले जाई जा रही लाखों कीमत की अंग्रेजी शराब बरामद कर दो युवकों को गिरफ्तार कर लिया है। वही अगली खबर पौड़ी से है, जहां जिले के चौबट्टा खाल में अवैध शराब की बिक्री करने वाले एक दुकानदार को तीन सौ छत्तीस पव्वे और अड़तालीस बोतल अंग्रेजी शराब के साथ गिरफ्तार किया गया। जानकारी देते हुए उप जिला अधिकारी ने बताया कि मुखबिर द्वारा अवैध शराब बिक्री की सूचना पर छापेमारी की गई, जिसके बाद एक दुकान पर अवैध रूप से अंग्रेजी शराब का धंधा करता हुआ युवक को गिरफ्तार किया गया। वही बता दें कि बरामद सामान की कीमत छिहत्तर हजार पांच सौ साठ रुपए बताई जा रही है।
आज सुबह हमें मुखबिर खास की तरफ से एक सूचना प्राप्त हुई, जिसमें मैंने पटवारी के साथ में तथा एम टी के साथ में एक संयुक्त निरीक्षण किया। ये तहसील चौबट्टा खाल का एक बड़ेत गांव पड़ता है। बड़ेत गांव में हमने निरीक्षण किया तो वहां पर हमें अड़तालीस बोतल अंग्रेजी शराब तथा तीन सौ छत्तीस जो क्वार्टर हैं अंग्रेजी शराब के बरामद हुए हैं। जो अभियुक्त है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है तथा जो अग्रिम कार्रवाई है वो पटवारी पट्टी के द्वारा संपन्न की जा रही है।
वही अगली खबर आगरा से है, जहां भगवती अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर चार में जुआ खिलाया जा रहा था। ए एस पी मयंक तिवारी ने पुलिस फोर्स के साथ फ्लैट संख्या चार पे छापा मारा। वहीं पुलिस ने मौके से नौ लोगों को जुआ खेलते हुए अरेस्ट किया। इनके पास से दो लाख कैश जब्त किया गया है।
देखिए, जैसे सरकार और कमिश्नरेट का प्रणाली है कि जुआ सट्टा और अपराधों पे अंकुश लगाया जा रहा है, इसी प्रकरण में रात में एक सूचना प्राप्त होती है कि एक मकान जो कि भगवती अपार्टमेंट कर्मयोगी एनक्लेव में है, फ्लैट नंबर चार, वहाँ पे जुआ हो रहा है। पुलिस तुरंत एक्टिव होती है, वहाँ पे जाती है। वहाँ पे लगे, लगे हाथ नौ अभियुक्तगण गिरफ्तार किए गए हैं।
वही अगली खबर आगरा से है, जहां चाय की ठेली चलाने वाली महिला का बदमाशों ने गला काटकर हत्या कर दिया। वही महिला को गंभीर हालत में देख लोगों ने ए एस एन में भर्ती कराया। वही महिला का आरोप है कि मामले की जानकारी मिलने के बाद भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है। बताया जा रहा है कि पीड़ित महिला आसपास जुआ खेलने वालों का विरोध कर रही थी, जिसकी रंजिश में अज्ञात बदमाशों ने महिला की हत्या कर दी।
देखिए, सिकंदरा में एक मामला संज्ञान में आया है कि रात में उसके चाकू मार, गले से चाकू मार दी गई थी, इस पर गला उसका कट गया है। सुबह एक घटना की जानकारी जैसे हमें होती है तो उसको एस एन मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया जाता है। मामले की पूरी जानकारी करी गई तो पता चला कि उसका बेटा टेम्पो ड्राइवर है और उन्हीं के साथ कुछ लड़के हैं जो उसके घर पे बैठते हैं और उन्हीं से कुछ कहा सुनी हो गई थी, शायद उन्हों में से किसी मारा है। हमने लगातार पुलिस लगा दी है, पुलिस बल लगातार दबिश डाल रही है, जो भी अपराधी है उसको जल्द से जल्द कार्रवाई।
इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए देखते रहिए News World India. धन्यवाद।